देखिए, लोकसभा में विधायकों की ज़रूरत नहीं पड़ती, पहले तो इस सवाल को सुधारा जाए। रही बात लोकसभा में इनके तो इनके जो है सोलह जो एमपी हैं वो इनसे काफ़ी आगे हैं और उनके तो चालीस विधायक हैं।
हम्म, हम्म, हाँ।
आपके माननीय चिराग पासवान के पास कितने विधायक हैं? नहीं, आनंद मोहन के मसले पे मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि अगर किसी ने विरोध किया है तो हमारी पार्टी ने स्पष्ट किया है। और चंद्रशेखर आज़ाद जी जो बिहार के दौरे पे आए थे, राकेश पासवान के हत्या के, के पक्ष में जो आप न्याय दिलाने की बात थी, उस मामले में स्पष्ट किया था कि हम इस फैसले के खिलाफ है, हम दलित और वंचितों के अधिकारों के हनन पर समझौता नहीं कर सकते। अगर आप पहले दिन ही प्रतिक्रिया लिया होता तो हमारा पहले दिन भी यही जवाब होता कि हम इसका विरोध करते हैं, कड़ा विरोध करते हैं और इस फैसले को वापस लेना चाहते हैं, ऐसा हमारा डिमांड होता।
हम्म, हम्म,
हमारी लड़ाई आप समझ लीजिए समाज के बीच में bhim army से शुरू हुई, जो भारत एकता मिशन समाज में बहुजनों को जागृत करने की है और शोषित वंचितों के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ती है।
हम्म, हम्म,
राजनीतिक विचार से तो हम बाद में आए, जब कांसी राम साहब का ये बात आया कि आप बिना सदन में जाए हुए शोषित और वंचितों के अधिकारों की बात नहीं कर सकते हैं।
हम्म,
कुछ लोग ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये भाजपा द्वारा ये उनकी टीम है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं और बहुजन समाज पार्टी तो उनके साथ सरकार बनाती है, तो मुझ पर कैसे ये आरोप लग जाएगा?
हम्म।
क्योंकि हम कांसी राम को मानने वाले लोग हैं। जब कांसी राम साहब के विचारों से अलग हुई बसपा, बहुजन समाज पार्टी और मायावती, तब जाके उन्होंने बीजेपी से गठबंधन करके सरकार बनाई।
एलजेपी के नेता चिराग पासवान कह रहे हैं कि नीतीश कुमार के पास 40 विधायक हैं तो वो प्रधानमंत्री कैसे बनेंगे? कहते हैं कि अखिलेश और जो ममता बनर्जी हैं वो अपना नेता कैसे नीतीश कुमार को मानेंगे? उसके अलावा हमारे साथ वीरेंद्र भास्कर जी हैं, आज़ाद समाज पार्टी से हैं, भीम आर्मी से भी जुड़े हुए हैं और आज़ाद समाज पार्टी में उपाध्यक्ष भी हैं और अभी प्रदेश प्रवक्ता भी हैं। चिराग पासवान जी कह रहे हैं कि 40 विधायक वाला जो मुख्यमंत्री है वो प्रधानमंत्री कैसे बने?
देखिए, लोकसभा में विधायकों की ज़रूरत नहीं पड़ती, पहले तो इस सवाल को सुधारा जाए। रही बात लोकसभा में इनके, तो इनके जो है सोलह जो एमपी हैं वो इनसे काफ़ी आगे हैं और उनके तो चालीस विधायक हैं।
हम्म, हम्म, हाँ,
आपके माननीय चिराग पासवान के पास कितने विधायक हैं जो ये सवाल उठा रहे हैं?
हम्म, वोट है उनके पास पासवानों का,
ये कैसे कह दिया?
बार बार कहते हैं पाँच परसेंट छः परसेंट मिलता है उनको, आंकड़ा है।
ठीक है, छः परसेंट है, जो छः परसेंट के वो नेता हैं और जेडीयू के जो भी मान लीजिए प्रधानमंत्री के उम्मीदवार वो छः परसेंट में नहीं बनेंगे, उनको कम से कम लाना होगा तो तीस से चालीस परसेंट लाना होगा।
हाँ, हाँ, नीतीश जी से बहुत प्यार है आपको,
क्यों?
लग तो रहा है बोली में।
नहीं, ऐसा क्यों लगता है आपको?
ऐसा इसलिए लग रहा है कि आनंद मोहन के मसले पर चुप हैं आप।
नहीं, आनंद मोहन के मसले पे मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि अगर किसी ने विरोध किया है तो हमारी पार्टी ने स्पष्ट किया है। और चंद्रशेखर आज़ाद जी जो बिहार के दौरे पे आए थे, राकेश पासवान के हत्या के, के पक्ष में जो आप न्याय दिलाने की बात थी, उस मामले में स्पष्ट किया था कि हम इस फैसले के खिलाफ है, हम दलित और वंचितों के अधिकारों के हनन पर समझौता नहीं कर सकते हैं।
बहुत देर कर दिए सलम आते आते।
नहीं नहीं नहीं, देर नहीं कर दी, चूंकि वो दौर था, बहुत सारे केंद्रीय नेता भी अपने सहानुभूति दिखाने के लिए जा रहे थे। अभी आपका एक सवाल रह गया है कि आपने कहा आनंद मोहन के मामले में, आप आनंद मोहन के मामले में आप तय कीजिए कि अगर संवैधानिक और कानूनी विरोध किसने किया? भीम आर्मी ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की और एक आईएएस एसोसिएशन ने।
ऐसे तो हम कह रहे हैं बहुत देर कर दिए सनम आते आते, बहुत बोला गया, आलोचना हुआ, तब जाकर के ये काम हुआ, ट्वीट हुआ।
देखिए, नहीं नहीं, आपने प्रतिक्रिया लिया ही नहीं। अगर आप पहले दिन ही प्रतिक्रिया लिया होता तो हमारा पहले दिन भी यही जवाब होता कि हम इसका विरोध करते हैं, कड़ा विरोध करते हैं और इस फैसले को वापस लेना चाहते हैं, ऐसा हमारा डिमांड होता।
सीट एक को नहीं मिलेगा फिर ऐसा डिमांड कीजिएगा।
तो चिंता हम उसकी नहीं करते हैं। हमारी लड़ाई आप समझ लीजिए समाज के बीच में भीम आर्मी से शुरू हुई, जो भारत एकता मिशन समाज में बहुजनों को जागृत करने की है और शोषित वंचितों के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ती है। राजनीतिक विचार से तो हम बाद में आए, जब कांसी राम साहब के ये बात आया कि आप बिना सदन में जाए हुए शोषित और वंचितों के अधिकारों की बात नहीं कर सकते हैं, इसलिए हमें राजनीतिक में आना पड़ा। और 2020 में आज़ाद समाज पार्टी कांसी राम का गठन हुआ, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद रावण हैं।
लेकिन सवाल ये है वीरेंद्र जी कि अगर आप नीतीश कुमार के प्रति बोलिएगा तो ऐसे तो यूपी में ऐसे ही आपका सुपड़ा साफ हो गया, शायद खबर ये भी है कि जमानत भी नहीं गोरखपुर में बचा पाए, तो अगर बिना अगर नीतीश कुमार का आलोचना कीजिएगा तो जो एक दो को सीट मिलना है वो भी नहीं मिलेगा।
देखिए, मैंने पहले भी स्पष्ट किया, आप लोग बार बार मुझे और हमारे पार्टी को एक आ, समर्थक बना देना चाह रहे हैं। मैं ये बोल रहा हूँ कि हम बहुजनों के सरकार के समर्थक हैं, जो बहुजनों के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ता हो, जो संविधान की रक्षा करता हो, हम उसके साथ हैं। और बाकी कौन है उसके चेहरा ये मायने नहीं रखता है, मायने रखता है मुद्दा और विषय, कि विषय की गंभीरता क्या है। आज संविधान खतरे में है, देश के शोषित वंचितों के अधिकार खतरे में है, इसकी लड़ाई हमारी है।
लेकिन यही तो सवाल हो रहा है ना, ये बात तो पहले मायावती भी बोलती थी, अब तो बीजेपी का मामला आता है तो चुप रहती हैं, और मायावती जो है आपके पार्टी पर आरोप लगाती हैं कि वो राजनीतिक पार्टी है ही नहीं।
नहीं नहीं, ये भी एक अच्छा सवाल है आपका, क्योंकि लोगों के बीच में एक भ्रम है।
हाँ। हाँ।
कुछ लोग ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये भाजपा द्वारा ये उनकी टीम है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं और बहुजन समाज पार्टी तो उनके साथ सरकार बनाती है, तो मुझ पर कैसे ये आरोप लग जाएगा? आप साथ में आपने सरकार का मजा लिया और हमको कहते हैं कि हम बीजेपी के साथ हैं, ये गलत है, अन्याय है।
आपको मौका नहीं मिल रहा है, मौका मिलेगा आप भी बीजेपी के साथ जाइएगा।
नहीं, हमारा कतई ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि हम कांसी राम को मानने वाले लोग हैं। जब कांसी राम साहब के विचारों से अलग हुई बसपा, बहुजन समाज पार्टी और मायावती, तब जाके उन्होंने बीजेपी से गठबंधन करके सरकार बनाई। नहीं तो कांसी राम साहब का विचार कभी भी मनुवादी और ब्राह्मणवादी विचारों को मानने वाली सरकार के साथ गठबंधन हो ही नहीं सकता।
आप ऊपर लिखे हुए हैं बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, कभी ये बात मायावती लिखती थी, फिर वो लिखी कि सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय।
जी, हम बहुजन की बात करते हैं, सर्वजन की वो बात करने लगे, बदलते समय के साथ वो बदल रही हैं, इसमें मुझे कोई कमेंट नहीं करना है।
हाँ, हाँ।
हम जिस मुद्दे पे हैं हम उस पे अभी कायम हैं।
एक आपका आखिरी सवाल ये है कि बिहार की राजनीति जात आधारित है, यहाँ मांझी समाज का अपना नेता है, पासवान का अपना नेता है, कुर्मी कुशवाहा का अपना नेता है, यादव का अपना नेता है, तो आपके पास जगह कहाँ बचती है राजनीति करने की?
देखिए, हम यहाँ जगह नहीं बनाने आए, स्पष्ट कर दूं, हम यहाँ बहुजनों को जोड़ने के लिए आए। ये देश की बात है, किसी प्रदेश की सरकार बनाने की बात नहीं है। आप समझिए कि चंद्रशेखर आज़ाद जी जो पूरे देश का दौरा कर रहे हैं, एमर्जिंग लीडर में टाइम पत्रिका ने जो सौ लोगों के नाम में उनको सबसे ताकतवर नेताओं के बीच में उनको रखा, तो उसके पीछे कारण क्या थे? आज हमारी bhim army का संगठन और आज़ाद समाज पार्टी का अट्ठाईस राज्यों में गठित हो चुका है और हम पूरे देश में एक गठबंधन और एक बहुत बड़ा संगठन खड़ा करने की स्थिति में आए हुए हैं, तब जाके हमारी ये मान्यता मिली है। और इसका स्पष्ट कहना है कि हम संविधान बचेगा तभी हमारे अधिकार और हमारा देश बचेगा, और इस संविधान का उल्लंघन और संविधान को छेड़छाड़ करने का काम आज की जो वर्तमान केंद्र की सरकार है, बीजेपी है, और जिसके नेता नरेंद्र मोदी है।
एक अंतिम सवाल कि पिछले दिनों रावण जी की मुलाकात नीतीश जी से हुई, क्या कोई डील उल भी है या कोई खिचड़ी उचड़ी बन रहा है कि आने वाले चुनाव में?
देखिए, राजनीति में खिचड़ी बिरयानी सभी बनती है, सवाल ये नहीं है। सवाल है अगर कोई नेता किसी नेता से मिलता है तो निश्चित तौर पे मिलना ही चाहिए। आज राकेश पासवान के हत्या के ऊपर में अगर हमारे से मुख्यमंत्री अगर वार्ता करना चाहे तो इसमें खिचड़ी वाली कोई बात नहीं होगी। हाँ, जब राजनीति में आए हैं तो मुद्दों पर तो बात होती है, हो सकता है कि कुछ मुद्दों पर अपनी गलतफहमियां दूर करने के लिए भी ये बैठक हो सकती है, मुलाकात हो सकती है, इसमें हर्ज क्या है?
लेकिन कह रहे हैं कि आजाद समाज पार्टी सही नहीं है, भीमे आर्मी सही था, संगठन ही अच्छा था, पार्टी बना करके बेकार कर दी।
नहीं, आप ये बात समझिए कि bhim army एक गैर राजनीतिक संगठन है जो शोषित वंचितों के अधिकारों के प्रति समर्पित है, लेकिन अगर यही लड़ाई अगर लड़ते रहें और सत्ता में दक्षिणपंथी लोग जाते रहें, तब तो हमारी लड़ाई यही ज़मीन पर रह जाएगी और सदन में वो कानून बनाकर हमारे खिलाफ हमेशा यूज करते रहेंगे। तब हमने तय किया कि bhim army जो अभी काम कर रही वो करते रहेगी और सदन में जाके इनके हितों की रक्षा के लिए हम कानून की रक्षा करेंगे, संविधान की रक्षा करें और बहुजनों के हित में कानून बनाने का काम करें।
चलिए, तो वीरेंद्र भास्कर जी हैं, प्रवक्ता हैं, अपने पार्टी का पक्ष बहुत मजबूती से रखते हैं, रखे भी हैं। लेकिन सवाल ये है कि बिहार की राजनीति में जो आधार है वो तो जात है, लेकिन इनका कहना है कि हम राजनीति करने आए ही नहीं हैं, हम शोषित वंचितों की आवाज़ उठाने हैं। इनका एक तर्क ये भी है, जब आनंद मोहन पे सवाल उठा तो ये कहते हैं कि अगर सबसे पहले कोई जाने वाला था ये आई एस एसोसिएशन के बाद, तो वो हमारे लोग हाईकोर्ट में जाकर के याचिका दाखिल करते हैं और आने वाले समय में बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय के साथ जो बहुजनवादी सरकार होगी हम उसका समर्थन, जो संविधान को बचाने वाली सरकार होगी हम उसका समर्थन करेंगे।
संविधान को बचाने वाली सरकार।
फिलहाल आप Janta Junction देख रहे थे।